नमस्ते बच्चों कैसे हो ठीक होंगे देखो अगले दास में हमने ये वर्द एकांगी है उनके बारे में वोत अच्छे तरह से समझे पहले तो ये दोनों की बात सुनकर राजा दुश्यन और वालग और तपस्विनी की बाते सुनकर राजा दुश्यन है बहुत आस्टरे च अब तो नजदिक आ रहा और क्या होगा अब तो ये दोनों की बात सुनकर नजदिक आया मन ही मन खूस होने लगा और तब तपस्विनी ने गया कहा था अगले तरस में आहा मुझे तो आसर लगा आप दोनों की ये सूरत है ना चेहरा है मिलता जीलता बीना इस बालक ने आ तो राजा दुस्यां तो बच्चे को गोद में उठाने लगा यह तपस्विनी जो यह रुषिकुमान नहीं है तो किस मन्स का है अब जान की इछा हुई कि यह रुषिकुमान नहीं तो किसकार मतका है इतना सुंदत इतना अमीर दूसरी तपस्विनी बोली यह पुरुवंसि नहीं है मन भी मनन सोचने लगा कि मैं ही पुरुवसी हूं तो हुआ इस लिए इसकी सुरद मुझसे मिलती है और द Archive थे इसलिए मन में भी मगसी मिलती जोगी है बच्छे को उतार देता कि युवा वस्ता में दे महलों में रख्षा और पालन करते हैं और जब ब्रुद्धापस्ता आने पर वन में जितेंद्रिय तपस्यों के आस्रा में रुक्षों के निजे कुटी बना कर रहते हैं देवतार जेसी शक्ति वाला या नीडर और और साधरन वालक मनुष्य का पुत्र भला किस प्रकार होगा वह सोचने लगा हाँ कोई भी पुरुष है देखो राजाओं की यह निती निती है जब उनका मन करता है तो राज महली में रहता है स्वतंत्र हो जाता है बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वह बन में आकर तब करने लगते हैं या तो उनकी जीतेंद्रिय शरील को ऐसे ही छोड़ने के लिए मुझ बनाने पे लिए वह और ऐसे बन में आजाते हैं देले लिए गुद्धा वस्तरा आने के बाद ऐसे बाद राजा दूसरी तपस्वेने को बताने लगा अब दूसरी तपस्वेने बोली क्या बोली है परदेशी तेरा यह संदेर तब मिट जाएगा कि जब तो जान लेगा ना कि इस वालक इमा म इनका नाम एक अपसरा की बेटी है उसी के प्रताप से इसका जन्मग देव पितर से इस अब अब ने हुआ है क्या भोली तुम राजा है परदेशी जब जान लेगा कि इनकी मा कोन है तो इनकी माँ है वह अपसरा की बेटी में का नाम नी अपसरा उनकी बेटी है उनकी देव पितर से जन्वा वाहि इस लड़के का इस तपोवन में तो दोस्यां तो आप ही आप मन में मन में सोचने लगा यह तो बड़े खानत की बात सुनाई इससे कुछ और आशा बढ़ने लगी उनको लगा कि और आशा बढ़ी यह तो लड़का मेरा नहीं होगा न इसकी माता किस राजर से की पत्नी है अब वा सोचने लगा कि किस राजा की बेटी है इनकी मा मैं यह भी पुछू दूसरी तप इस राजा को बीना अपराथ छोड़ दिया है उसका नाम में नल लूगी दुसरी तपशे निकला बुले कि जिस राजाने कुछ जाने पिर जाने ऑन अपनी विवाहित स्थे को ऐसे ही छोड़ दिया तपोवण में इस राजा का नाम में नल लूग्ई राजांट में दूस्यन थे ना अपने आप श्वयंकी यह अकथा तो मुझबर लगती है क्या सोचने लगा यह कथा तो मुझबर लगती है बलायव अब इस मालक के मां का नाम पूछलों पहले तपस्विनी तब तो यह दोनों की जब भाषीत गो रही थी तब तो पहले तप बढ़क्त्सुः है अब तो मैं जान लूँ पीएं की मार किस राजा की बेटी है और इनके पती कोन है तो पहले तपस्यम ख़ित बॉलि बोली कि इसमखुत लावणिया देख यह शर्वदमन यह संपुत लावरिया देख संपुत लावरिया किसका नाम था मिटी के फीलों का मोर हेना उनका नाम था अब बलक बढ़े जाँ से बालक आश्चरे से देखने लगा, क्या देखने लगा, कहा है शंपुतला, मेरी माता, क्योंकि उनकी माता कर्मन क्या था, शंपुतला, शंपुतलला बढ़िया सब्त सुनने के बाद बारक आश्चरे चपित हो गया, उनको लगा मेरी माता का नाम दिया, तो वो अब बोल तुम इस नाम से दो खा खा गए ओर खा गए सरदमन मैंने तो कहा था कि मिट्टी के बूर को देखो तपस्री ने प्यागा पहली तपस्री जम मिट्डी का मोर लेकर आए ना उनका था शंकूत लावणिया शंकुतला वड़े सुंख्रों को लगा मेरी माता शंकुतला का नाम लिया बज्जे ने आस्तरे चाके तो प्रपूछा लेकिन तपस्रीनी ने कहा कि तेरी माता का नम नहीं लिया लेकिन विट्टी का जो भूर है उन से खेलो एसे बता रहे है राजा दुस्यन को और सोया मुझे ऐसे व्याकुल करता है जैसे रूग त्रुषणा लिया से हीरण को व्याकुल करती है देखो राजा को और मण में सोचने लगा इसकी बाते सुनकर तो मुझे ऐसे लगने लगा कि यह शंटा मेरी ही पत्मी में होगी न और यह व्रुतां यह बात यह वाक्य यह दु बहुते हैं मरूग तुषना प्यास से हीरण को व्याग द आपको बता दो तक वह सब्सक्राइस को हिरण को ब्यास रहन और ग्वीमी दूर दूर पाणी दिखा देता है पानी और व्याकुल होकर दोड़ दोड़कर वह पानी पीने पले वहाँ जाता है लेगें वहाँ पानी नहीं होता तो ऐसे ही नाचा दोस्यन बहुत उत्सुक हो गए व्याकुल तो हो गए और जाते कि ओर एचा वड़े कि इखी माता संपुतला मेरी ही पतनी वो भी और वह सोचने लगा लेकिन बालब चतूर था बालब समझदा था खुश हो गया मुझे यह अममर बहुत अच्छा लगता है खिलोना हाथ में ले लेता है और वर कहने लगा कि मुझे तो यह खिलोना बहुत अच्छा लगा पहली तपसर नी एतना गबरा गयी है यह बालब की बाहसे जो रक्षा बनने का धागा बालता था था ना वह गहां बीर गया है इससे सोचने लगी गबरा कर भोली दुस्चें राजा बोला गबरा उमत जब यह नाहर से खेड रहा था तब इसके हाद से गीर गया था तुब वह उपड़ा है मैं उठाकर तुम्हें दे देता हूं राजा ने उस दागे को देख लिया था इसे वह क्या बोला कि जब हम एसे सी सावक्षिक के सारसी के बच्चे के साथ खेल रहा था ना तो बुझत की बांसे जो धागा है पर दीजे देता हूं चोलो मैं उठाकर को दे देदा उठाने के लिए बेंचे चूमता है राजा ने तुरंत लेगा हाथ में उठा लिया लेकिन पूरही तपस्यभी बोली अरे-अरे मध उठाओ इसे मध छूना क्या बोली इनको मत उठाओ, धागे को छुना मत। दुसरी तपसवीनी बोली, ओह, इसे तो उठाए हे लिया, क्या बोली? ओ राजा ने तो धागा हाथ में उठाया लिया, दोनों तपस वेनी, एक दुसरी के सामने देखने लगी, आस्टशा चकित हो गये, राजा ने हाथ में धागा वखा लिया, फिर भी कुछ नहीं हुआ, ऐसे आस्टशा चकित हो गये, राजा दुस्यां तो बोलने लगा, यो पर तो कहो कि तुमने मुझे इनको उठाने के लिए रुखा क्यों था क्या बोला कि आपने मुझे दागा उठाने के लिए क्यों मना किया क्या कोई कारण है कोई ऐसी बात है मैंने दागतों उठा लिया क्यों आपने मना कि तो दूसरी तपस्विनी बोली कि इस रक्षा लतकारण करनव था तब मशार मारेची के पुत्र कश्यक नहीं लएगा दिया था किसे दिया था महारेचीके कुत्र कश्यम में इस धागा दिया था और इसका गून है कि कभी यह धर्ती पर कीर कड़े तो इस बालक के माता और पीता दोनों को छोड़कर इससे कोई दुसरा न उठा सकेंगे इस धागे का एक महत्व था कि जो नीचे गिर जाएगा तो उनकी माता उठाएगे या तो उनकी पीता उठाएगे दोनों में से कोई एक उठाएगा तब भी यह धागा रहेगा इनका किसे दिया था महानमा मरेची के पुत्र कस्यप ने इनकी बां से बांदे दिया था तो राजा दोस्या तो और उठाएगे और अंदर से अंदर खुस होने लगा और जो कोई उठा ले तो क्या होगा राजा के मन में प्रश्ण हुआ कि मैंने तो धागा उठाया कुछ हुआ भी नहीं अरे कोई उठाएगा तो क्या होगा एसा प्रश्ण उसमें पूछ लिया तो पहले तपस्विनी बोली कि तो यह तुरंत साम बन जाएगा और जो उठाने वाले हमको दस देता है क्या हो ज है का क्या कोई एक बार एगा गएा कि तदनी बार होँआ है कना या वह दे लेकिन राजागा दूस्यृनप को तो आश्चरय लगा तो राजा Вас त्कुश हो गया प्रशन हो गया तो अब मेरा मनवरत पुरण हुआ, मैं क्यों ना आनद बना हूँ, बालों को बोध में उठा लेता है और बहुत खुस हो जाता है, बालों को बोध में उठा लिया, प्यार करने लगा, क्योंकि उनको पता चल गया कि यह मेरा ही बालत है, यह दोनों तपस्विनी की बाते सु ऐसे ही खुश होकर राजा प्रसं हो जाता है और भुरत को उस मालभ को जिदने व्याकुलता से देखता है, ऐसे ही व्याकुलता से उसने अपने ही बच्चे को बोदे में उठा लिया और बहुत प्यार करने लगा, अब तो क्या हो जाता है, एकांग की इनातक है, वह पुर्ण हो जाता है, और पर्दा गिर जाता है, बहुत अच्छे कहानी, राजा दक्ष्मा सिह ने लिखी, दोनों तपस्वेनियों की बाते सुनकर, राजा दुश्यन को अपना पुत्र मिल जाता है, तो भरत जईसा जब बालग हो, बहादूर बालग हो, तो कभी कोई बात से डर्ना नहीं चाहिए, यह एकांगी से हमें बहुत सिख मिलते हैं, कि छोटा बालग सी सावक के दात गिंता है, तो हमें कोई भी परिस्तिती हो, तब डर्ना नहीं चाहिए, सोच समझ कर, प्राट आखन में बताई थी कि दो बच्चे दो मित्र थे पके जंगल के गुमने के लिए गए वहां एक भालू आ गया तो एक मित्र है उपर चड़ जाता है दूसका मित्र है पेड़ के उपर चड़ने नहीं चाहता था तो वह क्या करता है सुच समझ कर वहां ही सुच आता है मरा अभुवा समझो ऐसे भालू आपर वहां से चला जाता है और दूसरा मित्र है जब नीचे आता है तब बताते हैं कि आपको भालू ने कान में क्या कहा तब दूसरा मित्र क्या कहता है कि कहा कि ऐसे स्वार्थी मित्र को कभी मित्र नहीं बनाना चाहिए तो भरत नाटक जो है उसमें से आपने बहुत सिख मिलती है कि हमें हमें साथ जीवन में नीडर रणना चाहिए क्या बनना चाहिए दीडर पहले तास में आपने इस इकाय का इस एकांकी भरत का परिचे लिखा अब हमबर्ग में पार्ट छो के भरत पार्ट का शब्दार थे वहां की कात्य में लिख लेना मैं इदर नुहांपर भी लिखे हैं उसमें क्या है कि बात पर कान नहीं दरना तो अनसुना करना दोखा खाजाना सची बात को न समझपाना यानी मुर्ख बढ़ना सुन्दर मजानों पाड़ में आपने तमने पंखो बें महसे घरे पड़ तमे तमने तमारा भाई में होई तो ना नक्षो प्याने रजुकर जो बहु मजा हसे आवजो नमस्ते